मैं आपको class six exercise 8B को करवाऊंगा। 8A हमने ऑलरेडी कर ली है, उसकी वीडियो आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर। स्टार्ट करते हैं। From algebraic expression for the following, for algebraic expression for the following. नीचे जो हमें स्टेटमेंट्स दे रखी हैं उनसे हमें इक्वेशन या फिर algebraic expression बनाना है। तो उसके लिए बिल्कुल सेम सिंपल है, जो वर्ड्स का मतलब मैं आपको बताऊंगा वो आपने ध्यान रखना है। जैसे फर्स्ट है 37 एडेड टू ए, इसका मतलब है 37 को ए में ऐड कर दो, तो ऐड का मतलब होता है प्लस, तो ए प्लस 37 फर्स्ट आंसर हमारा ये है। या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं 37 एडेड टू ए, क्योंकि प्लस जो है वो कॉम्यूटेटिव होता है, आगे पीछे लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ए एडेड टू बी, तो ए प्लस बी भी लिख सकते हो आप, बी प्लस ए भी लिख सकते हो, ठीक है। फिर है three A added to four B, तो three A plus four B. फिर नेक्स्ट बनेगा हमारा six A added to ten A, six A plus ten A, ठीक है। फिर ऐसे ही नेक्स्ट हमारा देखेंगे हम four A B, four A B added to three A C, तो थ्री ए सी, इस तरह से। फिर नेक्स्ट है six A square B added to four A square B. वैसे तो ये सॉल्व भी हो सकता है, लेकिन हमें सिर्फ इतना ही लिखना है। लेकिन यहाँ पर आप देखें इसके जो पीछे हैं जो वेरिएबल है हमारे बिल्कुल ही सेम है, बिल्कुल ही, A square A square B B. तो इस केस में जब वेरिएबल सेम हो तो इनको हम कर सकते हैं ऐड, तो ये हो जाएगा सिक्स और four ten A square B, ठीक है। फिर नेक्स्ट है eight x square Y plus four x Y square, ये सेम नहीं है, ध्यान देना यहाँ पे, यहाँ एक्स टू है, स्क्वायर है, मतलब दो बार है एक्स, यहाँ एक ही बार है, ठीक है, तो ये सेम नहीं है, इसका आंसर इतना ही लिखना है आपको। फिर है sum of A B and C, तो A plus B plus C, ऐसे ही sum of X Y and Z, X plus Y plus Z, इस तरह से आपको इसको सॉल्व करना है। फिर नेक्स्ट आता है हमारा second question, form algebraic expression for the following, same वही काम करना है। अब आपने याद रखना है जब सबट्रैक्टेड होगा तो सबट्रैक्टेड में फ्रॉम के जो बाद में लिखा होगा उसको पहले लिखना है आपको, ठीक है। जैसे बी सबट्रैक्टेड फ्रॉम, इसका मतलब क्या है, हिंदी अगर बनाएं तो क्या है, बी को घटाओ दस बी में से, ठीक है, बी को सब्ट्रैक्ट करो टेन बी में से, इसका मतलब ये होता है। तो आपने फ्रॉम का हिंट याद रखना है, फ्रॉम के जो बाद में होगा टेन बी उसको पहले लिखना है और माइनस के बाद में किसको लिखना है, जो पहले था बी। अब ये दोनों वेरिएबल सेम है, यहाँ पे भी बी है, यहाँ पे भी बी है, तो टेन में से वन बी गया तो आंसर आ जाएगा नाइन बी। फिर नेक्स्ट है three x subtracted from five x, तो फ्रॉम के बाद कौन है, फाइव एक्स, तो यहाँ लिखेंगे हम five x minus three x, तो आंसर आ जाएगा टू एक्स। नेक्स्ट है Seven A C subtracted from nine A, तो नाइन ए को पहले लिखेंगे हम, फिर इसमें से सब्ट्रैक्ट करना है सेवन ए सी, तो ये इतना ही रहेगा, ये बात आपको ध्यान देनी है। यहाँ इसके पीछे वेरिएबल ए है, इसका ए सी है, तो ये मैच नहीं करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है twelve A C subtracted from twenty A B, तो फ्रॉम के बाद है ट्वेंटी ए बी, इसको पहले लिखेंगे twenty A B minus twelve A C, ठीक है बच्चों। फिर नेक्स्ट है twelve A square B square C square subtracted from, from के बाद है seventeen A square B square C cube minus twelve A square B square C cube. अब इसमें वेरिएबल बिल्कुल सेम है तो इसको सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं हम, सेवनटीन में से ट्वेल्व को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा five A square B square C cube, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, सॉरी नेक्स्ट है twenty A square B subtracted from forty A square, तो forty A square minus twenty A square B. फिर नेक्स्ट आएगा twenty two X Y subtracted from thirty A X, तो thirty A X minus twenty two X Y. फिर नेक्स्ट है हमारा six X Y minus four X Y, और ये हो जाएगा सॉल्व, तो आंसर आ जाएगा टू एक्स वाई। फिर नेक्स्ट है मल्टीप्लाई द फॉलोइंग। अब मल्टीप्लाई जब की जाती है वेरिएबल की तो आपको क्या याद रखना है कि थ्री मल्टीप्लाई एस है, तो इसको हम लिख सकते हैं थ्री एस, ठीक है। जब भी आप एक कांस्टेंट और वेरिएबल को इस तरह से लिखेंगे तो इसका मतलब अंडरस्टूड होना चाहिए कि इनके बीच में मल्टीप्लाई ही है, ठीक है। और आपको याद रखना है जैसे three A multiply five B है, ठीक है, तो आपको याद रखना है कांस्टेंट की मल्टीप्लाई कांस्टेंट से होती है, थ्री फाइव या फिफ्टीन, ए और बी दोनों अलग अलग हैं तो ए बी आ जाएगा। अगर बाई चांस यहाँ पे होता थ्री ए फाइव ए तो आप क्या करते, थ्री फाइव जा तो फिफ्टीन हो जाना था, जब सेम हो तो उनकी पावर ऐड हो जाती है, A A A raised power two, ठीक है। इस तरह से ये लॉजिक हम इस्तेमाल करेंगे। यहाँ हो जाएगा थ्री एस, इसका आंसर आएगा फाइव ए, ये हो जाएगा ए बी, ये हो जाएगा ए स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे ध्यान देना है ए स्क्वायर, क्योंकि ए और ए, ए स्क्वायर, ये तीनों अलग अलग हैं तो ए बी सी। फिर नेक्स्ट आ जाएगा पी है तीनों के तीनों, P power three, P cube. Next है थ्री और फोर, थ्री फोर जा ट्वेल्व, यहाँ बी यहाँ ए, तो बी ए। फिर नेक्स्ट है four A five A, four five जा ट्वेंटी, दोनों ए हैं तो ए स्क्वायर। फिर है ए बी सी डी, तो इसका आंसर आ जाएगा A B into C D. फिर नेक्स्ट है ए क्यूब, अब बेस सेम हो तो पावर ऐड हो जाती है, तो ए की पावर फर्स्ट थ्री है, सेकंड टू है, तो three plus two A raise to power आ जाएगा फाइव। नेक्स्ट वाले में फाइव थ्री जा हो जाएगा फिफ्टीन, लेकिन फर्स्ट वाले में A raise to power two, A raise to power two second में भी, तो ए की पावर हो जाएगी टू प्लस टू, और बी एक है फर्स्ट में, एक है सेकंड में, तो b raise to power one plus one, तो आंसर आ जाएगा fifteen, a raise to power four, b raise to power two. ठीक है, इस तरह से आपको इसको करना है। नेक्स्ट है seven a b into five a c. अब सेवन फाइव जो तो हो जाएगा थर्टी फाइव, ए यहाँ पे, ए यहाँ पे, ए रेस्ट पावर हो जाएगी टू, बी अकेला है तो बी, सी भी अकेला है तो सी, तो ये हमारा आंसर है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फोर्थ, डिवाइड द फॉलोइंग, इनको डिवाइड करना है, तो डिवाइड में आपको सीधा ये साइन लगा के जो डिवाइड से पहले उसको ऊपर लिख दो और जो बाद में है उसको नीचे। तो फर्स्ट वाले का आंसर बन गया ए बाई बी। नेक्स्ट है एक्स बाई ए, फिर नेक्स्ट वाले में A x Y divide by A Y, जो कैंसिल होता है कर दो, ए से ए वाई से वाई, तो इसका आंसर आ जाएगा एक्स। फिर नेक्स्ट है जब बेस सेम हो तो पावर को सब्ट्रैक्ट कर दिया जाता है, तो इसका आंसर बनेगा x raised power four minus two two. दूसरा मेथड है एक्स ऊपर फोर है तो x multiply x multiply x multiply x divide by दो बार है एक्स मल्टीप्लाई एक्स, तो दो एक्स कैंसिल हो जाएंगे, तो एक्स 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 स्क्वायर जो है वो बच जाएगा। अगर आपको डायरेक्ट आता है तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं इसको x raised power four minus two, तो ये भी आंसर वही देगा हमें x raised power two. Next है twenty a, twenty a divide by five, तो फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो आंसर आ जाएगा फोर ए। ठीक है, फिर नेक्स्ट है forty five x square divide by nine x, nine five जा फोर्टी फाइव, तो आंसर आएगा फाइव, ऊपर एक्स स्क्वायर मतलब दो एक्स है नीचे एक है, तो एक एक्स साथ में बच जाएगा। फिर नेक्स्ट है seven a raise to power four, b raise to power three, c raise to power five, divide किसे करना है, a raise to power two, b raise to power two, c raise to power two. अब यहाँ पे देखें सेवन अकेला है तो सेवन आ जाएगा, ऊपर ए चार है नीचे है दो, तो चार में से दो गया दो, तो ए स्क्वायर बच जाएगा। बी ऊपर है तीन नीचे है दो, तो एक बी बच जाएगा। बी ऊपर है पाँच नीचे है दो, पाँच में से दो को काट दिया जाए तो सी कितने बच जाएंगे तीन, तो ये हमारा आंसर। फिर नेक्स्ट है six x y divide by three x y, x से एक्स कैंसिल, वाई से वाई कैंसिल, थ्री टू जा सिक्स, तो आंसर आ जाएगा टू। नेक्स्ट वाले में a square b square c square divide by a b c, ऊपर ए है दो नीचे एक, तो एक कैंसिल हो गया तो एक बच जाएगा। ऊपर बी है दो नीचे है एक, तो एक कैंसिल कर दो तो कितने बी बच जाएंगे एक। ऐसे ही सी को एक को कैंसिल कर दो तो बच जाएगा ए बी सी। फिर नेक्स्ट आता है हमारा क्वेश्चन फिफ्थ, इसमें हमें स्टेटमेंट को पढ़ के इक्वेशन बना के दिखानी है, उसको सॉल्व नहीं करने के लिए कहा गया है हमें, तो इक्वेशन बना देते हैं। Frame the algebraic expression, टू टाइम्स, टू का मतलब टू, टाइम्स का मतलब होता है मल्टीप्लाई। ए नंबर, जहां पे ए नंबर लिखा होगा वहां पे आपने एक्स लगा देना है, तो मल्टीप्लाई तो लिखने की जरूरत नहीं है, हम सीधा लिखेंगे टू एक्स। इंक्रीज जहां पे होगा वहां प्लस, डिक्रीज जहां होगा वहां माइनस। तो इंक्रीज है तो प्लस बाय थ्री, कितना इंक्रीज करना है थ्री। तो फर्स्ट हमारा जो algebraic expression बना वो बना टू एक्स प्लस थ्री। फिर है half of a number, half होता है डिवाइड बाय टू, किसका हाफ करना है ए नंबर, ए नंबर की जगह आपने कितना लेना है x, x by two added to twelve, इसमें ट्वेल्व ऐड कर दो, तो ये हमारा आंसर है। फिर नेक्स्ट हम हमारी स्टेटमेंट बनेगी ट्वाइस, ट्वाइस का मतलब होता है दो गुना, ट्वाइस ए नंबर है फिर से तो टू एक्स, डिक्रीज है मैंने अभी बताया था तो minus by another number, another number कोई और एक्स के अलावा कुछ भी ले लो तो हम वाई ले लेते हैं। फिर नेक्स्ट है फोर टाइम्स, टाइम्स का मतलब होता है मल्टीप्लाई, तो फोर टाइम्स ए नंबर है तो x divided by another number, उसको डिवाइड करना है किसी और नंबर से, तो हम यहाँ डिवाइड में लिख देंगे फोर टाइम्स ए नंबर, कहाँ गया, four times a number divided by another number, तो इसके डिवाइड में हम लिख देंगे कोई भी अनदर नंबर वाई, ठीक है, कुछ भी लिख सकते हो आप एबीसी की जगह, बस एक्स को छोड़ के, क्योंकि अनदर नंबर लेना है तो अलग लेना पड़ेगा हमें। फिर नेक्स्ट है फाइव टाइम्स, तो पाँच गुना करना है हमें, five times a number, a number का five times multiplied by three times another number, तो थ्री टाइम्स अनदर नंबर, तो five x into three y. आप ए बी सी को कोई भी वर्ड ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। फिर है ट्वाइस, ट्वाइस करना है द सम, तो पहले सम करना है तो ब्रैकेट का यूज करेंगे हम, sum of a number and another number, और दूसरा नंबर हम यहाँ पे वैसे तो वाई ले लेते हैं, लेकिन हमें दूसरे नंबर के बारे में बता रखा है which is five more than first number, जो कि पाँच ज़्यादा है पहले नंबर से ही, तो पहले नंबर एक्स, एक्स से पाँच ज़्यादा, तो ये आ गया। और क्या बताया गया, ट्वाइस, तो ट्वाइस सम था इसलिए हमने ब्रैकेट यूज़ की, किस किस का सम था, एक नंबर और दूसरा नंबर, और क्या बताया गया, दूसरा नंबर जो है वो पहले से ही, पहला नंबर जो आपने लिया उसी से पाँच ज़्यादा है, तो ये हमारी इक्वेशन बन चुकी है। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर देते हैं क्योंकि अंदर दो एक्स हैं, तो two into two x plus five, तो ये हमारा आंसर है। तो बच्चों इस वीडियो में आपने कंप्लीट किया है आपकी एक्सरसाइज 8B को, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें, आपको वीडियो कैसा लगा, हमारे चैनल पर आपको वीडियोस कैसी लग रही हैं, कुछ इंप्रूवमेंट चाहिए तो वो भी आप कर सकते हैं कमेंट। धन्यवाद।